ओम चंति हमें इस्वयम भगवान पढ़ाने आए हम गोडली स्टुडेंट हैं और हाई-एस पढ़ाई पढ़ रहे हैं अमरे देश में आई-एस, आई-पी-एस, आई-एफ-एस यह बहुत सारी जो एड्मिनिस्टेटिव सर्विसीज हैं, फोरण सर्विसीज हैं, एकोनोमि कल्प सर्विसीज हैं, इनके बड़े-बड़े एक्जाम्स होते हैं, उनको लोग हायर एग्जूकेशन मानते हैं, पी-एस-डी की तो हायर एग्जूकेशन, एम-बी-ए, एम-टेक हायर एग्जूकेशन, आई-एस कर रहा है, कोई व्यक्ति उसको कितना नसा रहता है, मैं भी भगवान से पढ़ रहे हैं, हाइस पढ़ा है, डबलू-ए-एस है हमारी वर्ल एड्मिनिस्टरिटिव सर्विस, इस राज योग से हम विसूपर राज करने की कला सीखते हैं, ऐसी कोई अजूकेशन नहीं होती जिसमें राज करने की कला सिखाई जाती हो, तो हमें नशा रहना चाहिए, के बाद पढ़ाई पूरी हुई, और हम जाकर बने प्रिंस प्रिंसेज, विश्व माहराजन, राजन बहुत बड़ा पद है, ये खुशी हमें पढ़ाई के लिए चुर्स्त कर देती है, ये खुशी हमारे सभी व्यत संकल्पों को समात कर देती है, हम सचमुच कितनी सुन्दर विद्या प्राप्त कर रहे हैं, कभी सोचा था कि भगवान सम्मुक बैच कर पढ़ाएंगे, ये ऐसा तो नहीं कि भगवान पढ़ाते हों और हम पढ़ते ही न हों, या हम सोते हों, या पढ़ाई में हमारी रूची न होती हो, तब भला हमा को पावन बनाते चलें, हम ये बाबा पुझ्य बना रहे हैं, जो पवित्र हैं वही पुझ्य हैं, जो जितने जादा पवित्र उतने ही परंपुझ्य हैं, देखिए हमारी पुझ्य मुड्कियों को लोग कितना प्यार और भावना और रिगाड की नजर से देखते हैं, जि और ऐसी पुझ्यात्माओं को ही परमात्म प्यार प्राप्त होता है, क्योंकि भगवान के लिए सबसे बड़ा अकर्षन, स्वच्छता और पवित्ता है, लोगों ने इस थूल में कह दिया, cleanliness is next to godliness, अर्थात, प्रमात्मा के बाद स्वच्छता का ही स्थान है, जहाँ स्वच्छता है वहां भगवान है, परन्तु यह स्वच्छता केवल बाहर की नहीं, बाहर की तो हम रखते ही हैं, ये सोचता है मन की, ये सोचता है बुद्धी की और इसका स्वरूप है पवितर्ता कोई भी विकार न रहें, विकारी संकल्प न रहें, विकारी भावनाय न रहें, हमारी पवितर द्रस्ती हो जाए, आत्मिक द्रस्ती हो जाए, हमारे चित में पवितरता के vibrations वहने लगे, हमारा चित सी तल हो जाए, करमेंद्रियां और अंगं सी तल हो जाए, ऐसे पवित्रात्माएं ही संपोर्ण पुझ्य बनती हैं, और देखिए उनके द्वारा भगती में भी सब की कितनी पालना होती रहती है, उनकी जड्मोर्तियों के द्वारा मनों काम में पूर्ण होती रहती हैं, लोगों को स्यांती और सबलता मिलती रहती है, कई विगडे काम सबरते रहते हैं, कई यों के विग्ननास्थ होते रहते हैं, ये सब पवित्रता का प्रभाव है, इसलिए अपनी प्यारिती को बहुत म सार्थ करें, आज सारा दिन ये स्वमान रखेंगे, मैं परम पवित्र हूँ, परम पुझ्य हूँ, और अपना पुझ्य स्वरूप चाहे अस्वुजाधारी देवी हूँ, चाहे सब का पालन करता विष्णु हूँ, विग्न विनाशक गनेश हूँ, ये अपना स्वरूप सा आपने लाएंगे घंटे में एक बार, इस फिलिंग के साथ मैं ये हूँ, ओम स्यंपी